Hey everyone, welcome back to my channel with another interesting question of mathematics. आज की video में question हमें गिवन है x square plus y square is equal to thirteen and x minus y is equal to five. Then find the value of x and y. Solution हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे पहले x square plus y square is equal to thirteen, ठीक है, इसे हम इक्वेशन वन लेट कर लेते हैं। Then x minus y is equal to five, इसे इक्वेशन टू पुट कर लेते हैं। अब फ्रॉम इक्वेशन टू, टू को लेके चलते हैं। X minus y is equal to क्या है गिवन फाइव, ठीक है, तो x equal to क्या हो जाएगा फाइव और माइनस वाई जो है प्लस वाई हो जाएगा इक्वल टू के उस साइड में। इसे हम x की वैल्यू मान लेते हैं और इसे हम पुट करेंगे इक्वेशन वन में। Put the putting the value value of x in equation one. Equation one हमारा क्या है, x square plus y square is equal to thirteen. तो हम x की जगह में x की वैल्यू हमें क्या, हमने क्या फाइंड की है, फाइव प्लस वाई का square y square is equal to thirteen, ठीक है। अब इसको हम नेक्स्ट पेज में सॉल्व करते हैं। अब हमारे पास यहाँ पे क्या गिवन है, फाइव प्लस वाई का whole square plus y square is equal to thirteen. तो इसे हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में तोड़ लेंगे। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus two a b plus b square, ठीक है। तो ये हमारे ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में है। तो ए की जगह पे क्या है फाइव, यहाँ पे हो जाएगा फाइव का स्क्वायर प्लस टू ए, ए की जगह पे फाइव, बी, बी की जगह पे वाई प्लस बी स्क्वायर यानी वाई का square plus y square is equal to thirteen. Solve कर लेते हैं। फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा twenty five plus five to जा ten y plus two y square Two y square, y square और वाई स्क्वायर को ऐड कर लेंगे तो two y square equal to thirteen, ठीक है। नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव हमारा एज इट इज़ रहेगा, plus ten y plus two y square, thirteen को हम इस साइड ले आते हैं, इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अब हम Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में रखते हैं और मैक्सिमम डिग्री जो है उसको हम फर्स्ट में कर लेते हैं। Two y square plus ten y, then क्या हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव माइनस थर्टीन है तो क्या हो जाएगा हमारा twelve plus twelve equal to zero. ये हमारा किस फॉर्म में आ गया, Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में। कॉमन ले लेते हैं, टू हमारा कॉमन आ जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा, y square plus ten, sorry यहाँ पे टेन मतलब हमने टू कॉमन लिया है तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा, फाइव वाई प्लस सिक्स, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। कॉमन हमने ले लिया। नेक्स्ट पेज में हम क्या करेंगे, सॉल्व करते हैं नेक्स्ट पेज में। इसके बाद टू हमने कॉमन लिया है तो हम दोनों साइड में टू से डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। Y square plus five y plus six equal to zero by two, तो हमारे पास क्या बचेगा, y square plus five y plus six equal to zero. ये हमारा Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में आ गया, ठीक है। अब हम मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे, कैसे, सिक्स के फैक्टर से। तो सिक्स का क्या होता है फैक्टर, थ्री और टू, ठीक है। ऐसा फैक्टर जिसे जोड़ने या घटाने पे हमारा मिडिल टर्म आ जाए, ठीक है। तो थ्री और टू को यहाँ पे हम लिख सकते हैं three y plus two y plus six equal to zero, है ना। तो ये हमारे दो दो टर्म के पेयर बन गए हैं। कॉमन ले लेते हैं, y कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, y प्लस थ्री, देन यहाँ पे टू कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, y plus three equal to zero, ठीक है। y plus three equal to zero. Next page में चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, y और टू को हम एक साथ कर लेते हैं, y plus two then y plus three is equal to zero. अब हमारे पास दो टर्म है, दोनों को हम एक एक बार करके जीरो से कंपेयर करते हैं। फर्स्ट में y plus two equal to हमारे पास क्या हो जाएगा, ज़ीरो। नेक्स्ट हम यहाँ पे कर लेते हैं Y plus three equal to zero, ठीक है। तो यहाँ y इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस टू, ठीक है। सेकंड में y इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस थ्री, थ्री उस साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस। अब x इक्वल टू हमने क्या फाइंड किया था, फाइव प्लस वाई, ठीक है। तो y की value x equal to y की वैल्यू हमारे पास क्या आई है, माइनस टू, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा, थ्री। तो यहाँ पे x और y की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू हमारा आ गया थ्री और y की वैल्यू माइनस टू, ठीक है। सेकेंड केस में y इक्वल टू हमारा माइनस थ्री आ गया, ठीक है। तो x इक्वल टू हमने क्या लेट किया था, फाइव प्लस वाई। तो नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, फाइव हमारा एज इट इज़ और y की value minus three, plus minus minus हो जाएगा, तो x equal to five minus three क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। तो हमारे पास x की वैल्यू टू आ गई और y की वैल्यू क्या थी, माइनस थ्री, ठीक है। तो हमारे पास x और y की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू टू, y की वैल्यू थ्री। हमारे पास दोनों x की दो वैल्यू आ गई है, माइन y की minus two then minus three. तो अगर y की दो वैल्यू है तो ऑब्वियसली हमारे x की भी दो वैल्यू होंगी। माइनस टू अगर y की वैल्यू है तो x हमारा आएगा थ्री, और अगर y की वैल्यू माइनस थ्री है तो x की वैल्यू हम हमारे पास क्या आ जाएगी, टू, ठीक है। Thank you, keep watching my videos.